दुल्सट कपओ था? कहा लगाए और कब लगाना शेंग हुआ अभिकाहं छांदों करगारों हे, दुल्सट कपओ था, लगानी के परमपरब कर जिंधहां से चलव जारी है शाहिए कोई ऐसा हिनंगता होगा यहां दुल्समी कपओ था हुआ ना नगा। त्रुसी के खौट्टे को एक तरह से देवी लच्नी का रूप माना गए है। कहां जाता है, कि जिस घर में तुल्खी की पूजा अर्चन होती है। उस धर देवी लच्नी की क्रभ攻 शुदभ का सबैख़ मनी रहती है। आयता भी माना जाता है कि गुष तुस्तान का तुल्सी का पाउधा होता है वहाँ भवान बेशनों का निवास रुटाने है शास्त्रों में तुल्सी वो दूजनी और देवी के रूप बाना रहा है इस कारण एडिया की घर्मी की तुल्सी का पाउधा यू तुम कुछ बातों का भ्राण अभश रखना चाहिए नहीं तो आपको लाग की चगर मुठान नहीं हो तकता है यदि आप इन बातों का ध्राण लगते हैं तो आपको तबी देवी देव्टाह की क्रपा सदाइब करने है तुल्सी का पाउधा कि दिशा में लगाना चाहिए वस्तु शास्त के अनसार हर पौधे को लगाने के एकने शिर दिशा होती है यदि आप किसे पौधे को वस्तु शास्तु में बताई गई दिशा के अनसार लगाते हैं तो हमें कभी भी समस्याओं को सामना नहीं करना पड़ा अगर वस्तिशास्ट की मानी तुम्हर में तुल्सी का पाधा फुक्तर पूर्ड या पूर्ड दिशा में ही लगाना चाहिए। तुल्सी का पाधा कब और कहा लगाना चाहिए। तुल्सी का पाधा कब लगाना चाहिए। जिस्ते हमारा तुल्सी का पाधा सुखे नहीं। आज देखने में आता है कि तुल्सी का पाधा कब लगाना चाहिए। जिस्ते हमारा तुल्सी का पाधा सुखे नहीं। आज हम आपको तुसरी पॉद्वे को लगाने के बिज्जी बताते हैं, उससे कि आपकी इसमद्व से हमेशा के लिए समाब सुझेए। तुसरी को पॉद्वा तबी लगाने शाहिए ज़िए बहुत ज़्यादा गर्मियन है, तो बहुत ज़्यादा शाहिए। ज़्यादा गर्मियन या ज़्यादा सकते हैं, तुसरी पॉद्वा में लगाने शाहिए। तो अगर मनुद्वत की बात करने तो इसे कि रज़बार के में लगाना शाहिए। आप तोसी गंगने में तो इजा चाहिए। अफ्कर आप में देखा होगा कि हम अपने तुल्सी के पौधे की बेखाचा ही तरीके से करते हैं। फिर भी तुल्सी का पापा सुच जाता है। माना जाता है कि इस तरह किशे के पौधा सुच जाना शुख नहीं होता। मरा जाता है कि लिए तुल्सी का पापा सुच जाए कि तुल्सी का पापा पापा सुच क्या करना शाहिए। द्धर्मी होनी गादी बरास्टर्मी बाधा उत्पनी करेगा तो द्धर्मी सुखा वद्धू सिकता कोथा नहीं लगाना साई